हेलो फ्रेंड्स, मैं Ankur Choudhary आज आपके सामने जो वीडियो लाया हूं वो लेके आया हूं घर में सेफ्टी को लेके। घर में छोटे-छोटे बहुत सारे एक्सीडेंट्स ना हो उसके लिए हम क्या प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि बच्चों की सेफ्टी के लिए, चाइल्ड सेफ्टी के लिए क्या-क्या प्रोडक्ट्स आते हैं। छोटे-छोटे प्रोडक्ट्स उसमें मैंने दिखाई थी। कॉर्नर्स बच्चों के सर में लग जाता है या कहीं लग जाता है तो उसके लिए क्या प्रोडक्ट है। छोटे बच्चे इलेक्ट्रिसिटी के पॉइंट्स में उंगली वगैरह डालते हैं तो उसके लिए है, या दरवाज़ों के अंदर बच्चों की उंगली आ जाती है तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसका लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा। लेकिन आज की जो ये वीडियो है, आज की वीडियो में मैं बताऊंगा Anti slip tape के बारे में। जो ये टेप मैं, मैंने बताई कि नॉर्मली आप नाम से समझ गए होंगे कि आजकल फर्श होते हैं अलग-अलग तरह के, चिकने फर्श होते हैं, अलग मार्बल, ग्रेनाइट या टाइल्स लगाई जाती है फ्लोर पे, तो वो काफ़ी स्लिपरी सरफेस होता है। और हमारे इंडियन घर में कल्चर यही होता है कि उसे धुलाई करना अच्छे से, तो उसको बचाने के लिए कि धुलाई हो, हो तो लोग फिसले ना, तो उसके लिए जो प्रोडक्ट आज मैं लेके आया हूं आपके लिए वो है Anti slip tape. तो इस टेप के बारे में डिटेल में जानने के लिए आप बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ एंड तक। आइए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं इस Anti slip tape के बारे में। तो ये प्रोडक्ट आप देखिए ये किस तरह का है और कहाँ पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसको हम घर के बाहर की साइड, एक्सटीरियर के इलाके में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, या घर के अंदर इंटीरियर में भी इसको कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। जो भी आपको लगता है कि फिसलने वाला एरिया या स्लिप हो सकते हैं जिस पे, तो वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अमूमन अधिकतर इसको जो यूज़ किया जाता है वो सीढ़ियों के ऊपर, stairs के ऊपर, स्टेप्स के ऊपर लगाया जाता है कि stairs पे काफ़ी ज़्यादा चांस होते हैं स्लिप होने के, या बाथरूम के एंट्रेंस पे कि बाथरूम के बाहर का जो एरिया है वहाँ पे काफ़ी फिसलन होती है तो वहाँ पे लगाया जाता है, या बाथरूम के अंदर भी इसको लगाया जाता है। और इसको कहीं भी आप लगा सकते हैं जो आपको लगे कि स्लिपरी एरिया है, क्योंकि आपको पता ही है आजकल टाइल्स, मार्बल, ग्रेनाइट बहुत ज़्यादा शाइनिंग वाले होते हैं और उन पे अगर धुलाई की जाती है पानी से या सर्फ से तो फिसल के गिरने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं और कोई बड़ा एक्सीडेंट हो सकता है। तो उसको टालने के लिए या उसको रोकने के लिए ये एक काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। तो बात करते हैं ये जो प्रोडक्ट है इसको किस तरह से लगाया जाता है। तो लगाने के लिए ही आप चलते हैं, मैं आपको अपने घर लेके चलता हूँ, वहाँ पे आपको दिखाता हूँ स्टेप्स पे ये किस तरह से लगाया जाता है। तो आइए चलते हैं साइड की ओर।
ये हमने अमेज़न से मंगाई है। इसको पहले करते हैं अनबॉक्सिंग। तो इसकी टेप हटा ली है हमने, उसके बाद हम इसको खोल देंगे। ये इसके साथ बिल है और ये आपकी टेप है, टेप की तरह है। तो इसको खोलेंगे तो इस तरह से इसके साथ इसका बिल आया। तो ये पूरा जो है इसकी डायमेंशन इसे लिखा हुआ है इसके ऊपर कि किस तरह से ये लगाया जाता है, किस तरह से इंस्टॉल किया जाता है, क्या क्या है, कितनी लाइफ रहती है, सारी चीज़ें इसमें डिटेल में दी हुई है, इसके ऊपर लिखा हुआ है। और इसके साथ इसका बिल आया है। तो इसका जो प्राइस हमें आया है वो आया है थ्री सिक्सटी नाइन रुपीज़ का। आप देख सकते हैं थ्री सिक्सटी नाइन का बिल है तो वो आया है। आइए अब हम करते हैं इसको इंस्टॉल और देखते हैं कहाँ कहाँ पे इसको लगानी चाहिए और क्या तरीका है।
फ्रेंड्स, इस टेप को लगाने के लिए सबसे पहले जो सरफेस है उसको चेक करेंगे कि वो कहीं तेल वगैरह या ग्रीस तो नहीं लगा हुआ है, कहीं सीपेज तो नहीं है उस सरफेस पे और वो गंदा तो नहीं है। तो सबसे पहले उस सरफेस को अच्छे से क्लीन कर लेंगे और ड्राई, अगर आपने गीले से साफ़ किया है तो ड्राई कपड़े से उसे पूछ लेंगे, उसको ड्राई कर लेंगे। उसके बाद जितने एरिया में आपको लगाना है उसको नाप के और उसको काट लेंगे आप कैंची से। आप ये देख सकते हैं इतना हमें लगाना, यूज़ करना है यहाँ पे लगाने के लिए, तो कैंची से ये काट लिया गया है। सिंपल इजीली कट जाता है, कोई टिपिकल नहीं है, नॉर्मल सीजर जो आती है उससे ये कट जाएगा। तो काटने के बाद ये जो है इसके पीछे का गम स्टिकर छुटा के ये चिपका दिया जाएगा। और ये जो हमने लगाया है ये छत के टाइप, छत के ऊपर जो ऊपर का एरिया होता है वहाँ पे बरसात के समय पानी आ जाता है तो ये एरिया काफ़ी स्लिपरी हो जाता है। तो बरसात में इस दरवाजे के रास्ते से काफ़ी बौछार या बारिश का पानी आने की वजह से इस स्लिप के एक्सीडेंट को कम करने के लिए या रिस्क को कम करने के लिए ये लगाया जा रहा है। तो आप अपने हिसाब से जहाँ आपको कंफर्टेबल हो वहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हैं। लगाने का तरीका यही है, आप कॉर्नर से लगाना शुरू करें और धीरे-धीरे अच्छे से प्रेस करते रहें। ये आप देख सकते हैं ये लगा लिया है एक साइड से, फिर हल्के हाथ से प्रेस करते रहें और सीधा लगाएं। ये आप देख सकते हैं पीछे का गम स्टिकर बहुत इजीली छूट जाता है और इसका ग्लू भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का रहता है, तो इजीली ये छूटता नहीं है एक बार पेस्ट होने के बाद। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से यहाँ पे चिपका लिया गया है। अब किसी कपड़े से या हाथ से आप अच्छे से इसे प्रेस कर लेंगे और इसको छोड़ देंगे कुछ टाइम के लिए ड्राई होने के लिए, तो ये जो है अच्छे से इस पर पेस्ट हो जाएगा। ये थोड़ा और कपड़े से प्रेशर डाल के प्रेस किया जा रहा है तो ये अच्छे से पेस्ट हो गया है। अब इसी तरह से हम stairs पे अलग-अलग एरिया में लगाएंगे जहाँ रिस्क ज़्यादा है। तो ये देखिए यहाँ पे भी जो फर्स्ट स्टेप है उस पे हम लगा रहे हैं, इस पे भी लगाने का वही तरीका है।
फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये यहाँ पे हमने लगाई है ये टेप stairs के एरिया में। ये बेसिकली छत के ऊपर का एरिया है, छत का एरिया है। तो छत पे यहाँ पे फिसलन होती है, जब बरसात आती है तो गेट से यहाँ से थोड़ा बहुत पानी आ जाता है बरसात के टाइम में और ये फिसली स्लिपरी एरिया हो जाता है। और ये फर्स्ट स्टेप पे हमने लगाई है, आप ये देख सकते हैं ये टेप, ये पैर से यहाँ पे भी स्लिपरी हो जाता है। तो सबसे पहली स्टेप पे सबसे ज़्यादा खतरा होता है, तो वहाँ पे हमने ये लगाई है। आइए आपको नीचे लेके चलता हूँ मैं। उसके बाद ये जैसे एंट्रेंस है घर के अंदर की, तो यहाँ पे हमने ये लगाई है। यहाँ भी जब पोछा लगाते हैं तो स्लिपरी हो जाता है। ये आप देख सकते हैं, ये हमने हमने सारी स्टेप्स पे नहीं लगाई हैं, लेकिन कमर्शियल एरिया है जहाँ पे आपको लगता है तो वहाँ आप सब जगह लगा सकते हैं। आप ये देख सकते हैं, ये जैसे एक है बीच का पाथवे है, तो यहाँ पे हमने ये लगाई है। उसी तरह से हमने नीचे लगाई है, ये नीचे वाली स्टेप पे आप देख सकते हैं। और इसी तरह से एक और हमने यहाँ पे जो कम पड़ी थी, छोटा पीस एक यहाँ पे लगाया है। तो इससे जो है, जो स्लिप होने के चांस हैं वो हमारे काफ़ी हद तक बच जाएंगे। फ्रेंड्स आपने देखा ये मैंने किस तरह से इसको चिपकाया, किस तरह से ये स्टेप्स पे लगाया। आप इसी तरह से अपने बाथरूम में या कहीं भी जहाँ पे आपको लगता है स्लिपरी एरिया है और कोई भी फिसल के गिर सकता है तो उस जगह इसको लगाया जा सकता है। रेस्टोरेंट्स में बहुत ज़्यादा लगाते हैं, हॉस्पिटल्स में जो सीढ़ियाँ होती हैं, stairs होती है, उस पर काफ़ी ज़्यादा लगाते हैं। तो अमूमन इसको आप कहीं के लिए भी परचेज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं ये क्या प्राइस में मिल जाता है। तो नॉर्मली ये जो प्रोडक्ट है ऑनलाइन इजीली अवेलेबल है, या आप नियर बाय हार्डवेयर शॉप पे भी हो सकता है आपको ये मिल जाए प्रोडक्ट, या इंटीरियर प्रोडक्ट शॉप पे भी ये प्रोडक्ट आपको मिल जाए। लेकिन आपको इजीली अगर आपको परचेज़ करना है आप ऐसे इलाके में, तो आप ऑनलाइन इस प्रोडक्ट को मंगा सकते हैं। ऑनलाइन आपको मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से इसको परचेज़ कर सकते हैं। और बात करें प्राइस की तो प्राइस अलग अलग है। आप इस टेप को अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको कितना बड़ा बंडल चाहिए, कितना साइज़ में है, उसी हिसाब से आप इसको ऑनलाइन जाके परचेज कर सकते हैं। ज़्यादा कॉस्टिंग नहीं आती है, लेकिन ये छोटे छोटे प्रोडक्ट्स आपके बड़े यूज़फुल होते हैं, जो आपकी सेफ्टी में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। तो आप आ, इसी तरह के बन बने रहिए perfect floor चैनल के साथ। मैं ऐसे ही छोटे छोटे प्रोडक्ट्स, इंटीरियर के प्रोडक्ट्स, नए नए construction related video, home interior related video लाता रहता हूं। ऐसी ही वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए। वीडियो आपको अच्छी लगे लगे आपके काम की है या आपके किसी जानकार के काम की है, तो इसको share जरूर कीजिएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।